बिग बॉस के घर में एक मुद्दा सबसे बड़ा बना हुआ है कि आखिर साजिद खान को सुम्बुल क्यों नहीं जवाब दे पा रही है। सुम्बुल हमेशा से ही साजिद की बातों पे क्यों चुप हो जाती है? क्या सुम्बुल साजिद से डरती है? क्या सुम्बुल डंप है? क्या सुम्बुल को ये समझ नहीं आ रहा है कि कौन उसका दोस्त है, कौन उसका दुश्मन है? तो ये वीडियो ना बहुत इंपॉर्टेंट होगी। इस वीडियो में हम फैक्ट्स पे बात करेंगे कि आखिर क्या वो रीज़न है जिसके चलते Sumbul Tauqeer खान साजिद खान को आज तक, इवन दो जब भी वो उनको अब्यूज़ करते आए हैं, जब भी उनका मजाक, उनके पिताजी का मजाक उड़ाया गया, सुम्बुल हमेशा चुप रही। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए Dekh Tamasha T V का। दोस्तों, बिग बॉस के घर में एक मुद्दा आज के डेट में हॉट न्यूज़ बना हुआ है और वो है कि सुम्बुल सबके लिए स्टैंड ले रही है। सुम्बुल अब अपना स्टैंड लेने लगी है, लेकिन कुछ लोग तो ये भी चाहते हैं कि सुम्बुल साजिद पे कब स्टैंड लेगी, क्योंकि लोगों की माने तो सुम्बुल की जो सबसे ज़्यादा घर में किसी ने बेइज्जती की है तो वो है साजिद खान। और दरअसल मैं ये आपको फैक्ट बता दूं, ये कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ मीडिया रिपोर्ट्स कह रहे हैं, कुछ बड़ी बड़ी मीडिया हेडलाइंस ये कह रही है कि सुम्बुल की बार बार बेइज्जती की जा रही है। बॉस, मैं आपको ये क्लियर बता दूं, साजिद खान न केवल सुम्बुल, अब्दुल रोजिक, निमृत और बहुत सारे कंटेस्टेंट की वो मजाक उड़ा चुका, इवन कि उसने प्रियंका को भी नहीं बख्शा। लेकिन हाँ, ये ज़रूर कह सकते हैं कि सुम्बुल को बेटा बेटा बोल के बहुत ज़्यादा ही मजाक उड़ा। अब सुम्बुल ने आखिर साजिद को क्यों अब तक जवाब नहीं दिया, तो उसके पीछे कुछ रीज़न है। फैक्ट नंबर वन की अगर मैं आपको बात बताऊं तो साजिद खान को सुम्बुल का डायरेक्ट जवाब न देना है, मंडली से बाहर हो जाना, क्योंकि Sumbul Tauqeer खान को ये बात अब समझ आ चुकी है। और जो लोग ये समझ रहे हैं कि सुम्बुल को अभी भी गेम समझ में नहीं आया है, तो भाई आप तो बिग बॉस देखना ही छोड़ दो, क्योंकि सुम्बुल अब बिग बॉस के गेम को समझ गई है, वो अब बिल्कुल शार्पली खेल रही है, बहुत माइंडेड गेम खेल रही है। हाँ, वो बात अलग है कि सुम्बुल किसी से फटे में टांग नहीं अड़ाती है, किसी के साथ पंगे नहीं लेती है, लेकिन अब उसको समझ आ गया है कि कौन उसका दोस्त है, कौन उसका दुश्मन है। दूसरी तरफ अगर साजिद खान से सुम्बुल ने पंगा लिया तो सुम्बुल डायरेक्ट मंडली से बाहर हो जाएगी। और ये आप समझ लेना कि मंडली में ही शिव ठाकरे भी हैं, जो सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट हैं और सुम्बुल को हर वक्त सपोर्ट करते हैं। इवन दो कि साजिद खान का सपोर्ट नहीं भी हुआ तो भी शिव तो सुम्बुल को ही सपोर्ट करेगा। यही रीज़न है Sumbul Tauqeer खान आज तक साजिद खान को जवाब नहीं दे पा रही है। फैक्ट नंबर टू की अगर मैं आपको बात बताऊं तो इसमें कुछ ऐसे भी फैक्ट्स हैं कि सुम्बुल भी अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। जाहिर सी बात है, कोई यंग एक्टर जिसने अभी बहुत ज़्यादा लाइमलाइट नहीं देखा है, महज सिर्फ एक डेढ़ साल ही हुए हैं सुम्बुल को इमली शो किए, उसके पहले सुम्बुल ने कोई बहुत बड़े लेवल पे काम नहीं किया है। यही रीज़न है कि साजिद खान से कोई भी पंगा लेना नहीं चाहेगा, क्योंकि साजिद खान बॉलीवुड में एक बहुत बड़ा नाम है, वो फराह खान के भाई हैं, इंडस्ट्री में खान्स का एक बहुत बड़ा नाम रहा है और साजिद खान का एक दबदबा है, जिसके चलते Sumbul Tauqeer खान कहीं ना कहीं बच रही है, ये बात साफ जाहिर हो जाता है।
And last but not the least, Sumbul के अंदर अभी भी थोड़ा कुछ बचपना दिख रहा है सुम्बुल को ये चीज़। इसके अलावा एक और बात है कि सुम्बुल जो है वो घर में अपने आप को अकेला फील कर रही है। ये तो कुछ दिनों से शिव ठाकरे ने बहुत ज़्यादा ही सपोर्ट किया है सुम्बुल को, बाकी सुम्बुल हर वक्त अपने आप को अकेला फील कर रही थी। यही रीज़न है कि वो साजिद खान की डांट फटकार को अब तक सुनते जा रही है। आप बताना कि क्या आप भी हमारी बातों से इत्तेफाक रखते हो। और हाँ, जाते जाते मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा कि क्या लगता है आपको, क्या वो वक्त आ गया है कि सुम्बुल को एक बार तो करारा जवाब साजिद को देना चाहिए? लिखिएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।